नमस्कार, सिटी चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आरती शर्मा और तस्वीरें उस जगह की है जहां पर आपने देखा होगा कि पिछले साल करुणामूलक संघ हिमाचल प्रदेश अपनी मांगों को लेकर लगभग एक साल से यहीं पर ही धरने पर बैठा था और सरकार से अपनी प्रमुख मांगों को लेकर लगातार संघर्ष कर रहा था और आज इसी कड़ी के साथ, इसी के तहत जो है अब राष्ट्रीय दृष्टिहीन संघ हिमाचल शाखा अपनी प्रमुख मांगों को लेकर यहाँ जो है वो एक बार पुनः बैठ चुका है, सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और मांग यहाँ पर की जा रही है कि सरकार जो है वो रोजगार मेला लगाकर सभी को रोजगार दे और रोजगार चाहिए भी है क्योंकि काफ़ी लोगों की जो है ये मांग होती है और साथ ही इनकी ये मांग भी है कि जिनकी आयु 35 वर्ष हो गई है और गरीब असहाय की आयु में रिलैक्सेशन की अधिसूचना जो जारी कर दी गई थी इसे अभी तक लागू नहीं किया गया है, उसे सरकार जल्द से जल्द लागू करे। और साथ ही आपको बता दें कि भाजपा के कार्यकाल में जो आपकी सेवानिवृत्ति की उम्र थी वो अट्ठावन वर्ष कर दी गई थी और उससे पूर्व कांग्रेस की अगर हम बात करें, कांग्रेस के कार्यकाल में जो सेवानिवृत्ति की उम्र थी वो साठ साल थी। तो इनकी ये भी मांग है कि उस उम्र जो उम्र है, जो आयु है, उसको भी जो है वो साठ वर्ष किया जाए। और भी इनकी क्या मांगे हैं, क्यों इन्होंने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है? हालांकि तब जब ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस के जो अभी मुख्यमंत्री है वो जनहितकारी निर्णय ले रहे हैं और ऐसे में इन लोगों के साथ ही अत्याचार क्यों हो रहा है, इन लोगों के साथ ही सौतेला व्यवहार क्यों हो रहा है, तमाम जानकारी हासिल करेंगे। आप देख रहे हैं तस्वीरों में महासचिव हमारे साथ यहाँ पर देवाचंद नेगी जी मौजूद हैं। सबसे पहले तो देवाचंद नेगी जी आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं और बिल्कुल जानना चाहेंगे लगभग पिछले कितने वर्षों से ये संघर्ष चल रहा है और मांग आपकी क्या है? हिमाचल प्रदेश के कितने लोग जो हैं आज इस तरीके से संघर्ष पर बैठे हैं आपके?
जी नमस्कार, सबसे पहले सभी को, सभी मित्र पत्रकार बंधुओं को। तो मैं आपको पूरे विस्तार से इसकी जानकारी देता हूँ। धरना प्रदर्शन हमारा 2021 में भी चला था और उससे पहले भी 2007-8 में भी हुआ था तो काफ़ी लोग लग भी गए थे। लेकिन उसके बाद बैकलॉग हमने कोर्ट से केस भी जीता है और 31 दिसंबर तक बैकलॉग भरने के आदेश सरकार ने जारी किए हैं, लेकिन उसमें कुछ त्रुटियाँ हैं। उन त्रुटियों को दूर करने के लिए हमने सरकार को कई बारी पत्र भी लिखा है और 3 अप्रैल 2023 को social welfare director Pradeep Thakur ji से बैठक भी हुई थी और उन्होंने हमें आश्वासन दिया था कि मुख्य सचिव के साथ वो हमारी बैठक करवाएँगे और वो बैठक छः महीने में बैठक नहीं आज तक हो पाई। और इस संदर्भ में जब सरकार नहीं बनी थी तो भी हम माननीय मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश जी से भी मिले थे, सुरेश सुरेश रोहित जो हमारे शिक्षा मंत्री उनसे भी मिले थे और इसके अलावा जगत सिंह नेगी जी है उनसे भी मिले थे और विक्रमादित्य जी है उनसे भी मिले थे। तो सबने आश्वासन दिया था कि आपकी मांगों पर ज़रूर गौर करेंगे, लेकिन आज सरकार बनने के अब एक साल होने जा रहा है, अभी तक कोई भी ध्यान इस पर नहीं दिया गया। तो प्रमुख मांगे तो जैसे कि मैंने बताई, आपने भी <clears throat> सबने अभी यहाँ पे बताया कि जो बेरोज़गार मेला लगना चाहिए, भर्ती मेला लगना चाहिए और जो रिजर्वेशन है, वन परसेंट रिजर्वेशन है, इस रिजर्वेशन को भर्ती मेले के माध्यम से भरे जाएँगे तो दृष्टिहीनों को लाभ मिलेगा। और दूसरी, जो 35 वर्ष से ज़्यादा जिनकी उम्र हो चुकी है, उन दृष्टिहीनों को भी करुणामूल आधार पर नौकरी मिलनी चाहिए। और जो जिनने पढ़ाई, जिनकी क्वालिफिकेशन नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट की एक अधिसूचना है हिमाचल प्रदेश सरकार की, तो उसमें क्लियर क्लियर लिखा गया कि उनको क्वालिफिकेशन में रिलैक्सेशन है, परंतु अभी तक भी इन्होंने उस नोटिफिकेशन को विभागीय किसी भी विभाग ने फॉलो नहीं किया है। तो हम चाहते हैं कि सरकार से उसको भी वो फॉलो करे। और तीसरा है कर्मचारियों का मुद्दा है, जो कि 2013 में कांग्रेस की सरकार थी, राजा वीरभद्र जी ने अट्ठावन से 60 वर्ष किया। 4 नवंबर 2019 को जयराम सरकार ने इसको दोबारा से 60 से अट्ठावन कर दिया, इसको पुनः 60 कर दिया जाए, क्योंकि दृष्टिहीनों की उम्र पहले ही उनकी नौकरी जो लेट लगती है और हम चाहते हैं कि वो रेगुलर नौकरी तक, जब तक उनको रेगुलर नौकरी के दो चार साल होते उतने तक उनकी सेवानिवृत्ति हो जाती है, इसलिए उनकी सेवानिवृत्ति की आयु सीमा में दो वर्ष का उनको लाभ मिलना चाहिए। ये हमारी प्रमुख फिलहाल मांगे है। बाकी दिल्ली जी
जी, देवाचंद नेगी जी आपके पास दोबारा आऊँगी। अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, सबके साथ बातचीत करना तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन युवा कारिणी या युवा कार्यकारिणी के जो सचिव हैं राजीव यहाँ पर मौजूद हैं। राजीव, आपसे भी जानना चाहेंगे, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं राजेश जी यहाँ पर बिल्कुल जानना चाहेंगे आपसे कि आज धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और संघर्ष का रास्ता इख्तियार कर दिया है, किस तरीके से जो है ये आगे का अब रणनीति रहने वाली है और क्या लगता है कि क्योंकि बार बार ये कह रहे हैं आप कि हम लोग गए थे गए थे, लेकिन अब हमें आश्वासन ही जो है वो सरकार की ओर से मिल रहा है, क्या करने वाले हैं आप सभी लोग हिमाचल प्रदेश के?
सर्वप्रथम मैं आपके चैनल का सभी पत्रकार बंधुओं का अपनी ओर से और अपने राष्ट्रीय दृष्टि संघ के सभी साथी को से स्वागतम करता हूँ। जो आपने ये धरने के लिए बाहर चढ़ी के आगे क्या होगा, आगे की रणनीति हमारी ये है, जैसे कोई किसी की उम्र बीत रही है पैंतीस साल से ज़्यादा, अगर एक नोटिफिकेशन हमारी वो जारी होनी चाहिए। दूसरी, जो जितने भी हमारे दृष्टि भाई बहन है, बेरोजगार है, और उनको सभी को रोज़गार मिलना चाहिए, उनके हक का, उनके अधिकार हमेशा मिलना चाहिए, ताकि उनकी रोजी रोटी चल पाए, वो भी अपनी टांगों पे खड़ा हो सके। ऐसी हम आदरणीय सुखविंदर सिंह सरकार से उम्मीद रखते हैं। तब और हमारा ये कंटिन्यू धरना तब तक चलता रहेगा कि जब तक कि हमें हमारे हाथों में, सबके हाथों में हमारे लिए ज्वाइनिंग लेटर प्रदान ना किए जाए, तब तक हमारा ये धरना चलता रहेगा। और आने वाले समय में रणनीति और भी बनेगी, हमारे सभी साथी लोग अनशन पर, पर भी बैठेंगे, ऐसी नौबत भी आएगी, उस चुनौती को सहने के लिए भी हम तैयार रहेंगे। और जो भी कार्रवाई आगे संगठन के द्वारा की जाएगी वो सब दिव्यांग भाइयों के सहयोग से हम ज़रूर करेंगे।
जी बिल्कुल, एक तरफ सुखविंदर सरकार बहुत ही जनहितकारी निर्णय ले रही है, कई तरह की योजनाएं जो है वो सुखविंदर सरकार द्वारा चलाई जा रही है, चाहे वो सुख आश्रय योजना है या आपने देखा होगा कि जो जो बच्चे हैं जिनके माँ बाप नहीं हैं उनके लिए भी बड़ी अच्छी अच्छी योजनाएं जो है वो सरकार लेकर आई है। लेकिन अब दिव्यांगों की यहाँ पर बातचीत की जा रही है कि आखिर इनके लिए सुखविंदर सरकार क्या कर रही है। पिछले काफ़ी वर्षों से यहाँ पर जो है वो ये लोग अपनी मांगों को लेकर संघर्ष कर रहे हैं। देवा चंद्र जी, आपसे बिल्कुल अब जानना चाहेंगे कि हिमाचल प्रदेश में लगभग कितने लोग हैं जो आपके साथ जुड़े हुए हैं, जो इस संघर्ष में हैं?
जी आ, हमारे 500 मेंबर है और अभी 500 मेंबर में से कई सारे कर्मचारी भी है और बेरोज़गार तो अभी संख्या अब काफ़ी ज़्यादा और होती गई है पिछले कई सालों में।
जी, तो अब रास्ता क्या इख्तियार कर दिया, क्या संघर्ष का रास्ता ही अपनाएंगे जब तक?
जी जी, बेरोज़गार साथियों के सभी का यही विचार है कि वो अब संघर्ष जब तक उनको कुछ हासिल नहीं हो जाता तब तक उन्होंने संघर्ष का ये रास्ता उन्होंने अपनाना है और इसके लिए अलग अलग नीतियाँ समय समय पे बनाई जाएगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बातचीत करने के लिए। अब बिल्कुल सिटी चैनल के माध्यम से आपको अंदर की तस्वीरें दिखाना चाहेंगे। ये वही तस्वीरें हैं जहां पर पिछले वर्ष जो है वो करुणामूलक संघ आपने देखा होगा, पिछले लगभग एक वर्ष से यहीं पर ही इसी जगह पर जो है वो उन्होंने अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर प्रदर्शन किया था, अपनी मांगों को लेकर लगातार संघर्ष पर थे और अंततः उनकी विजय भी हुई, कई लोगों की नौकरी भी यहाँ पर जो है वो बहाल हुई और आज जो है वो राष्ट्रीय दृष्टिहीन संघ अपनी मांगों को लेकर राजधानी शिमला के यहीं पर ही कालीबाड़ी स्थित ये जो स्टेट बैंक का यहाँ पर हवा घर बोल सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर ये लोग सभी बैठे हुए हैं और अपना अनिश्चितकालीन यहाँ पर धरना कर रहे हैं कि जब तक इनकी मांगे पूरी नहीं होगी तब तक ये लोग ऐसे ही यहाँ पर बैठे रहेंगे। और जो यहाँ पर सरकार ने बैकलॉग से भर्तियों का फैसला लिया है उसको यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा जो है वो त्रुटिपूर्ण है और सरकार को रोज़गार मेला लगाना चाहिए ताकि यहाँ पर जल्द से जल्द जो बेरोज़गार लोग हैं उन्हें रोज़गार मुहैया हो सके। और ये भी कहा जा रहा है कि जिनकी आयु 35 वर्ष हो चुकी है और गरीब असहाय की आयु में रिलैक्सेशन की जो अधिसूचना जारी कर दी गई थी जिसे अभी तक लागू नहीं किया गया है, उसे भी यहाँ पर जो है जल्द से जल्द सरकार लागू करे। सेवानिवृत्ति की यहाँ पर बार बार मैं बात कर रही हूँ कि जो उम्र है उसे अठावन वर्ष से जो हटा करके साठ वर्ष की जाए और अगर ये ऐसा नहीं करते हैं तो सरकार के खिलाफ इन्होंने मोर्चा तो यहाँ पर खोल दिया है और कहा जा रहा है कि जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होगी हम लोग यहाँ से हटने वाले नहीं हैं। हम अपना घर बार छोड़ करके यहाँ पर आए हुए हैं। जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होगी हमारा संघर्ष यूं ही जारी रहेगा। फिलहाल अब देखना ये होगा कि हिमाचल प्रदेश की जो सुखविंदर सरकार है, जो बड़े ही हितकारी निर्णय, हितकारी फैसले जो है वो ले रही है, अब इन लोगों के लिए किस तरीके के फैसले लेगी, क्योंकि बार बार मैं यही कह रही हूँ कि सुखविंदर सरकार का जो ये कहना है कि जो लोग अंतिम पंक्ति पर खड़े हैं वहाँ तक जो है वो सभी योजनाएं पहुँचनी चाहिए, उन तक जो है वो सभी लाभ पहुँचने चाहिए। तो फिर आखिर इन लोगों के साथ अन्याय क्यों, इन लोगों के साथ सौतेला व्यवहार क्यों, ये लोग यहाँ पर जो है वो पूछ रहे हैं। फिलहाल अब देखना ये होगा कि सरकार इनके लिए कब तक निर्णय लेती है, कब तक इनकी मांग पूरी होती है और कब तक जो है ये यूं ही संघर्ष पर बैठे रहते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप जुड़े रहिए सिटी चैनल के साथ। अभी के लिए मुझे यानी कि आरती शर्मा को, मेरे सहयोगी दिनेश पटियाल को दीजिए इजाजत। नमस्कार।